Hello friends, मैं हूं Rajan और स्वागत करता हूं आपका हमारे चैनल RD boutique पर। आज के इस वीडियो में laycha blouse की कटिंग बता रहा हूं। आमतौर पे मैं इस चैनल पे ब्लाउज की कटिंग नहीं बताता हूं, लेकिन आज एक बहुत ही सरल, बहुत ही उपयोगी ब्लाउज की कटिंग बता रहा हूं। ये आपको बहुत ज़रूरत पड़ने वाली है, ठीक है। शादी सीजनों में laycha blouse, लहंगे ब्लाउज बहुत बनते हैं। मेजरमेंट पे गौर करना, सत्रह इंच की लंबाई है, चेस्ट बत्तीस इंच का, कमर अट्ठाईस इंच, हिप का नाप लेना, ये एक्स्ट्रा नाप है चौंतीस इंच का, शोल्डर दस इंच है क्योंकि ये ब्लाउज का नाप है, सामने का गला सात इंच, पीछे गला साढ़े आठ इंच, आस्तीन लंबाई चौदह और लंबाई के साथ साथ आस्तीन की जो गोलाई है वो है पाँच इंच की। पूरा मेजरमेंट पुराने ब्लाउज से लिया गया है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए करते हैं इसकी कटिंग। कटिंग बताने से पहले रिक्वेस्ट आप सभी लोगों से कि इस वीडियो को लाइक करना, कमेंट करके बताना कि इस तरह की कटिंग वीडियोस आप देखना चाहते हैं कि नहीं, और इसकी सिलाई का वीडियो आपके कमेंट्स के ऊपर डिपेंड करेगा। जितना ज़्यादा कमेंट्स उतनी जल्दी इसकी सिलाई का वीडियो भी मैं आप लोगों के लिए लाऊंगा। देखिए, laycha blouse बनाने के लिए सबसे पहले आपको लंबाई देखना है। laycha blouse में आमतौर पे ब्लाउज की लंबाई ज़्यादा होती है। सत्रह इंच ब्लाउज की लंबाई है, मार्जिन लेंगे एक इंच और, तो उसके लिए यहाँ पर आप क्या करोगे, पहले यहाँ पर मार्जिन छोड़ना। कैसे मार्जिन छोड़ोगे, ये वाला आपका एक निशान सीधा सीधा, ताकि ऊपर नीचे दोनों पेपर आपका बराबर रहे, पेपर डबल फोल्ड है, ठीक है। उसके बाद देखना, ये एक इंच पूरा मार्जिन, ये नीचे मार्जिन ये एक्स्ट्रा है, ये क्या है, नीचे फोल्ड करने के लिए मार्जिन है। उसके बाद जो आपकी ब्लाउज की लंबाई है उसमें आप हाफ इंच का मार्जिन दे देना, साढ़े सत्रह इंच कर लेना, सत्रह की लंबाई है, हाफ इंच मार्जिन देके साढ़े सत्रह का निशान, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ। ये साढ़े सत्रह का निशान पहले दो जगह लगाते हैं, ठीक है। यहाँ पर एक बार और लगा लेते हैं और स्केल से इस निशान को मिला लेते हैं, ठीक। मिलाने के बाद देखना, यहाँ पे हाफ इंच आपका चला जाएगा शोल्डर के दबाव में, शोल्डर की सिलाई जाएगी, ये हाफ इंच मान लो, ठीक है। और उसके बाद जो नीचे हमने मार्जिन दिया हुआ है ये एक इंच का, ये आपका नीचे फोल्ड करोगे उसमें जाएगा, तो तैयार आएगा सत्रह इंच। अब वापस से हम अपने ब्लाउज कटिंग के प्रोसेस पे आते हैं। तो शोल्डर देखना, शोल्डर कितना है, दस इंच का, ब्लाउज का नाप है, जैसा नाप है वैसे ही बनाना है, एक इंच का मार्जिन दे देंगे, दस है उसको ग्यारह कर लेंगे और हाफ करके साढ़े पाँच का निशान लगा देंगे, ठीक है। ये निशान दो जगह पर लगाना, एक यहाँ भी लगा देना। उसके बाद यहाँ पे ये इस तरीके से दोनों निशान मिला लिए। मिलाने के बाद बात आती है आर्म होल की। बत्तीस इंच चेस्ट पाँच इंच पर बैठ जाएगा, बिल्कुल सीधा सीधा निशान लगाएंगे, पाँच पे आ जाएगा, ठीक है। अगर प्रॉब्लम है सवा पाँच लगा सकते हो। ये करने के बाद चेस्ट, कमर और हिप, ये तीन नाप लेने। तो यहाँ पर देखना, चेस्ट बत्तीस है, चौथा हिस्सा लेंगे आठ इंच, और उसके बाद सिलाई मार्जिन जो हम देते हैं सवा इंच का, वो सिलाई मार्जिन, ये हो गया। अब बात आती है कमर और हिप की। तो कमर को नापना कहाँ पर है, इस बात को भी थोड़ा ध्यान देना। कमर आप तेरह साढ़े तेरह इंच पे नापोगे, ये ऐसे, और हिप को पूरा लास्ट नीचे पे नापना है, ठीक है। तो यहाँ पे एक सीधा निशान एक बार फिर से ले लेते हैं ऐसे, कमर की बात करें 28 इंच का कमर है, ब्लाउज का नाप है, तो इसमें भी कोई भी लूजिंग नहीं लगेगा। सात इंच पर निशान, ये ऐसे। और जो हम मार्जिन देते हैं कमर पे, तो चेस्ट पे सवा इंच का मार्जिन, तो कमर पे भी सवा इंच का मार्जिन, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे डॉट लगेगा, इसलिए एक्स्ट्रा हाफ इंच का मार्जिन, ये ऐसे। क्योंकि ये करने के बाद अब आते हैं हिप पर, ठीक। चौंतीस इंच का हिप है, इसका चौथा हिस्सा कितना होगा, साढ़े आठ इंच, ये साढ़े आठ का निशान। तो यहाँ पर देखिए एक इंच आपका हिप पे मार्जिन आता है। सूट कटिंग्स में भी मैं ये बता रहा हूँ। तो फ्रेंड्स हिप पर ये मार्जिन देने के बाद देखिए हमें क्या करना है, इन निशानों को मिलाना है स्केल से। तो ये मिलेगा कैसे, ये वाला निशान पहले देखिए, ये इस तरीके से मिलेगा, चेस्ट से कमर, उसके बाद ये कमर से हिप, ठीक। तो ये निशान आपके इस टाइप से मिलेंगे। हिप का मेजरमेंट लेना आपको ज़रूरी होगा laycha blouse में, लंबे ब्लाउज में। ये वाला हिस्सा आप देखना, यहाँ पर आपको निशान लगाना है दो इंच का, ये इस तरीके से। और ये निशान लगाने के बाद इधर आ जाते हैं ऊपर की साइड में, तो गला और आर्म होल। गले की बात करें तो नॉर्मल नेक बनेगा, ठीक है। यहाँ पे जैसे हम बना देते हैं सवा दो इंच का गला लेंगे पान गला बनाने के लिए। ये नीचे थोड़ा सा फैलाओ, नीचे ढाई इंच कर लेना, ऊपर सवा दो इंच, गले की गहराई सात इंच, सात इंच रख लेंगे ऐसे। और उसके बाद ये इस प्रकार से मिलाए और फिर हमको पान गले का यहाँ पर शेप देना है, तो ये इस टाइप से दे देना, देखिए ऐसे। अभी देखिए पीछे हमको हाई नेक के नीचे डीप करना है, तो टोटल वो हाई नेक तो हमारा हो ही जाएगा। उसके लिए आपको शोल्डर को ये आर्म होल की साइड थोड़ा झुकाना है। हाई नेक पैटर्न्स में जिसमें गला दो इंच तीन इंच होता है, उसमें आपको इस तरीके से इधर झुकाना है। बोट नेक में भी, हाई नेक में भी, कॉलर वाले में भी, तीनों केस में क्या होगा, आर्म होल की साइड जाएगा और बहुत ज़्यादा डीप गला बना रहे हैं तो गले की साइड डाउन होता है। ये चीज़ें बहुत बारीकी से मैंने हमारे main channel Dileep tailors and boutique पर बता रखा है, ठीक है। आर्म होल की बात करें तो आर्म होल आपका अंदर की तरफ डाउन होगा इस तरीके से हाफ इंच, ये हो गया। अब देखिए थोड़ा सा चलिए गौर करते हैं आर्म होल के शेप पर। तो इसके लिए भी मैंने पर्टिकुलर हालांकि वीडियोस दी हैं, लेकिन एक इंच की दूरी पे आपको पहली गोलाई देनी होती है, ये इस प्रकार से, और दोनों गोलाइयों के बीच में जो गैपिंग होता है वो पौन इंच का होता है। तो गैपिंग कैसे रखेंगे, जैसे पीछे पल्ले की हम गोलाई देना स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पर देखना है ये इस प्रकार से गैप बना करके पीछे पल्ले की गोलाई, और थोड़ा सा डाउन करके कटिंग करते हैं आर्म होल को चेस्ट के पास, ये ऐसे थोड़ा दबा करके नीचे से ये ऐसे कटिंग। अब इसमें बात करेंगे डॉट की। तो डॉट के लिए ध्यान देना, यहाँ पर शोल्डर से डॉट पॉइंट कितने इंच पर आएगा, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। ये आएगा लगभग पौने दस इंच पे, ठीक है। बॉडी मेजरमेंट लिया, बहुत अच्छी बात है, नहीं लिए हैं तो इस तरह से अनुमान लगाना है। और इसके लिए भी मैंने वीडियोज़ हमारे मेन चैनल पर दिया हुआ है। इस चैनल पे कटिंग मैं ज़्यादा बताता नहीं हूँ, तो रिक्वेस्ट है आप सभी लोगों से कि कटिंग की बहुत ज़्यादा नॉलेज चाहिए तो हमारे main channel Dileep tailors and boutique पर ज़रूर विजिट करना। यहाँ पे जो डॉट की आपकी दूरी आएगी ये पौने चार इंच, लगभग चार इंच तक की आएगी, ठीक है। ये एस, ये आपका मेन डॉट पॉइंट बनेगा और उसके बाद ये नीचे आकर के यहाँ पर आप निशान लगाओगे पौने चार इंच का, तो दोनों निशान आपको इस तरीके से मिलाना है। अब ये डॉट पूरा पूरा नहीं लगेगा, आपको इसकी सिलाई का वीडियो देखना पड़ेगा किस तरीके से बनता है, मैं पूरा इसको एक्सप्लेन करूँगा। और ये जो ब्लाउज मैं बता रहा हूँ शादियों में बहुत ज़्यादा स्पेशली यूज़ होते हैं, और हालांकि मैं इसकी कटिंग को पेपर पे बता रहा हूँ और सिंगल डॉट का बता रहा हूँ। सिंगल डॉट का इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे आप लोग फोकस करना डॉट का निशान मैं कैसे लगा रहा हूँ, ये एक ही डॉट लगेगा। और सिंगल डॉट इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा भारी वर्क वाले होते हैं laycha blouse, लहंगे के जितने ब्लाउज होते हैं ना उसमें बहुत ज़्यादा वर्क होते हैं, तो हमें डॉट वगैरह लगाने में, प्रिंसेस कट बनाने में या फोर डॉट बनाने में बहुत तकलीफ होती है, इसलिए सिंगल डॉट ब्लाउज यहाँ पे काम आता है। अब ये हो गया डॉट की बात। तो चलिए अब इसकी कटिंग करते हैं, फिर पीछे पल्ले का थोड़ा सा बताऊंगा और कपड़े पर रख करके भी काट के बता दूंगा कैसे आपको काटना है। यहाँ देखना, आर्म होल पे पीछे वाले निशान पे, मतलब पीछे पल्ले के निशान पे काटना है। ये ऐसे गले का एक छोटा सा कट लगा देते हैं। डबल फोल्ड पेपर हमने यूज़ किया है और मैंने इसका पहले ही जानकारी दिया था कि पेपर डबल फोल्ड है। यहाँ पे कट्स लगा लेना और ये नीचे एक्स्ट्रा मार्जिन जो हमने रखा था उसको काट देना। ये करने के बाद यहाँ पर देखिए ये कट्स आपको लगाने पड़ेंगे, ज़रूरी हैं, ये इस तरीके से। अब चलिए दोनों पेपर अलग अलग करते हैं। तो ये हमारा सामने का पल्ला है जिसमें पूरे निशान लगे हैं, तो आपको केवल गला कटिंग करना है और आर्म होल छांटना है। ये पान गले का शेप काफ़ी खूबसूरत लगेगा बनने के बाद। और ये वाला जो हिस्सा है इसको आपको पूरा कटिंग कर देना है। ये है पीछे का पल्ला। पीछे पल्ले में गले की जैसे बात करें, हाई नेक पैटर्न्स, आजकल आप जानते हैं कि गला ऊपर से बंधा रहता है लेकिन उसके नीचे डीप होता है, मतलब ओपन होता है। कैसे होता है उसको देखिए। यहाँ पे गला हम लेते हैं मान के चलो साढ़े तीन चार इंच का, ये ऐसे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे इसके लिए यहाँ पे एक राउंड शेप, गले का जैसे शेप आपको देना है, तो ये वाला जो निशान है वो यहाँ से इस प्रकार से आपका डाउन होकर के ये ऐसे होल बनता है। ये होल आप जितना चाहो बड़ा कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने पीछे गले का जो शेप बताया कस्टमर डिमांड के हिसाब से बताया है। पीछे गला साढ़े आठ इंच उनको चाहिए था, इसलिए आप इसको जितना चाहें डीप कर सकते हैं, दस इंच तक, साढ़े दस इंच तक, ग्यारह इंच तक, ठीक है, क्योंकि बत्तीस चेस्ट में ये नॉर्मल है। अब इसकी कटिंग कैसे होगी, तो इसकी कटिंग कुछ इस तरह से होगी, ये ऐसे। देखिए अब थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ कपड़े पर इसको आप कैसे काटोगे। यहाँ पे देखिए डबल फोल्ड कपड़ा लेना, ये डबल फोल्ड है देखिए, और ये इस तरह से रखेंगे। रखने के बाद ये सामने पल्ला है, इस बात का भी गौर करें, ये सामने पल्ला है। आपको निशान कैसे लगाना, केवल निशान लगा के बता रहा हूँ, काट वाट के नहीं बताऊँगा। ये देखो ये ऐसे, और ये मैं बता क्यों रहा हूँ ये भी आपको थोड़ी देर में पता चल जाएगा, क्योंकि इसमें थोड़ा मार्जिन देना है। तो ये देखिए ये इस प्रकार से हमने पूरा निशान लगा लिया। अब इसको उठा लेते हैं, ये डॉट हो गया, ठीक। ये इसको पहले मिलाते हैं और ये वाला हिस्सा देखिए, चेस्ट कितना है बत्तीस, चौथा हिस्सा आठ इंच, ये निशान। कमर कितना है अट्ठाईस, चौथा हिस्सा सात इंच, ये निशान, एक इंच का डॉट, ठीक है, टोटल आठ इंच। और उसके बाद हिप, हिप कितना है चौंतीस इंच का, तो चौंतीस का चौथा हिस्सा साढ़े आठ, ठीक। अब देखिए आपका मार्जिन वाला एरिया बैठेगा कैसे, ये वाला निशान आपका इस प्रकार से आएगा और ये यहाँ से थोड़ा सा राउंड होकर के ऐसे, ये कुछ इस प्रकार से आपकी फिटिंग होगी। और ये जो नीचे वाला हिस्सा है, कुर्ती के जैसे चौक बनता है उस तरह का चौक यहाँ पर बनेगा नीचे में, ये यहाँ से, ये वाले हिस्से से, ठीक है। इसकी सिलाई के वीडियो के लिए आप लोग थोड़ा सा वेट करेंगे, मैं ज़रूर इसकी सिलाई का वीडियो आप सभी लोगों के लिए लेकर के आऊँगा। पीछे पल्ला जैसे मैंने पेपर पे बताया वैसे ही आपको काटना है, तो कोई उसमें एक्स्ट्रा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको, बस कि इस प्रकार से रखना। पीछे पल्ला इस बात का ध्यान रखना कि डबल फोल्ड वाले हिस्से पे निकालना है, ओपन हिस्से पे नहीं निकालना है, क्योंकि ये सिंगल पीस है, आपको चाहिए डबल फोल्ड, ठीक है। और इसको हम पूरी तरह से सिलाई करके बताएंगे, हालांकि मैं प्लेन कपड़े पर बताऊंगा, आपको इन्हें हमेशा बनाना पड़ेगा।
बहुत ज़्यादा हैवी ब्लाउज़ों के ऊपर, लहंगे वाले ब्लाउज के ऊपर जिसमें बहुत ज़्यादा भारी वर्क होते हैं, इसलिए मैंने इसको single dot pattern में बताया। वीडियो आपको कैसा लगा ये ज़रूर आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। आस्तीन का इसका जो कटिंग है लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, आप जाकर के देख सकते हो। और पुरानी कोई laycha blouse cutting या उसकी सिलाई की वीडियो होगी तो उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, ताकि आप लोगों को और समझने में हेल्प हो सके। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके बताइए, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाना है। मैं Rajan आपसे फिर मुलाकात करता हूँ किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।